हेलो friend, आज बनाएँगे बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा कुरकुरा नाश्ता, जो कि बहुत ही झटपट से और बहुत ही कम टाइम में ये बनकर रेडी हो जाता है। और जो घर में इंग्रेडिएंट होते हैं उन्हीं से ये बनकर तैयार हो जाता है। बाहर से आपको कुछ भी लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। और बच्चे और बड़ों को बहुत सबको पसंद आने वाला है। आपको छोटी मोटी भूख हो या फिर शाम, सुबह शाम का नाश्ता हो, इसको बना सकते हो। अगर आपको recipe पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए बनाना शुरू करते हैं recipe को। इधर बाउल ले लिया, एक कटोरी भरकर दही डालेंगे, उसके बाद डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, उसके बाद डालेंगे दो ग्रीन चिली बारीक कटी हुई, उसके बाद डालेंगे एक टमाटर लिया है, इसके सीड्स निकाल दिए थे बारीक कटे हुए, इनको डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। सब्जियाँ आप और भी इसमें ऐड कर सकते हो अगर आपके पास हैं, और जो नहीं है तो स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हो इस तरीके से। उसके बाद हम डालेंगे आधा कटोरी भरकर इसमें सूजी, बारीक वाली सूजी होनी चाहिए, इसको डाल देंगे और इसे अच्छे से इस तरीके से हमें मिक्स कर देना है। अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेना है कंटिन्यू। उसके बाद हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो हमें मिक्स कर लेना है। ज़्यादा ना गाढ़ा रखना है ना ज़्यादा पतला रखना है। कंसिस्टेंसी आपको इस तरीके की इसकी रखनी है। उसके बाद ढक के इसको हमें पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देना है ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। पाँच मिनट हो गए हैं, लिड को हटा देते हैं और अब इसको चेक कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे से सूजी भी फूल चुकी है, आप देख सकते हो। थोड़ी सी थिक भी हो गई है ये, तरीके चलाते हुए दिखा देंगे। उसके बाद थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें। उसके बाद डालेंगे इसमें चाट मसाला पाउडर एक चौथाई चम्मच। उसके बाद डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, ब्लैक पेपर एक चौथाई चम्मच। फ्रेश हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ इसमें, और सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद डालेंगे मीठा सोडा होता है वो थोड़ा सा डालेंगे इसमें। इसकी जगह पे आप इनो का भी यूज कर सकते हो और इसको थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर देंगे। बैटर बनकर रेडी हो चुका है। उसके बाद एक पैन लेंगे, इसमें थोड़ा सा हमें ऑयल डालना है दो चम्मच भर के, और ज़्यादा ऑयल नहीं इसमें ज़रूरत पड़ने वाली है। उसके बाद थोड़ी सी इसमें राई डाल देंगे इस तरीके से और इसे चटकने देंगे। उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा सफ़ेद तिल, इसकी जगह पे आप ब्राउन तिल का भी यूज कर सकते हो। उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा जीरा इसमें और सारी चीज़ों को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद बैटर लेंगे और इस तरीके से फैला देंगे। छोटा सा बनाएँगे, छोटे छोटे से बना लेंगे और जितना स्पेस होगा कढ़ाई में उतना एक साथ बना लेंगे। उसके बाद लगा देंगे लिड इसमें और ढक के इसको हमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है गैस को मीडियम फ्लेम पे करके।
उसके बाद लिड को हटा देंगे और अभी इसको हमें पलट देना है। इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। आप देख सकते हो नाश्ते को बहुत ही प्यारा सा बन चुका है। दोनों तरफ इसी तरीके से हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लेना है। ऊपर से हल्का सा दबाते हुए इस तरीके से सेक लेंगे। इधर हमारा नाश्ता सिक्का रेडी हो चुका है, बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा सा। इसको अभी हमें प्लेट में निकाल लेना है दोनों नाश्ता को, और जो बचे हुए नाश्ते हैं उन्हें भी सेम इसी तरीके से हम सेक कर रेडी कर लेंगे। इधर हमारा नाश्ता सारा बनकर रेडी हो चुका है। आपने देखा कितना झटपट से और कितना इजीली बनकर ये रेडी हो चुका है। अगर आपको हमारी थोड़ी सी भी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।